कैप्टन राकेश शर्मा, जो भारत के पहले अंतरिक्ष यात्री थे, क्यों जीवन जी रहे हैं गुमनाम, आइए देखते हैं इनके संदर्भ में। तो सबसे पहली बात तो यह है कि ये डायग्राम आपके सामने है जिसमें isro है और हमारे अर्थ का डायग्राम बना हुआ है। इसका मतलब ये है कि इनके जो अचीवमेंट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ अर्थ ही नहीं, अर्थ के स्पेस पर भी हैं। तो आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो आपके सामने है, इनका डेट ऑफ बर्थ 13 जनवरी 1949 को है। बर्थ प्लेस इनका पटियाला पंजाब में है। इनके जो पिताजी हैं उनका नाम है देवेंद्र नाथ शर्मा, माताजी हैं तृप्ता शर्मा और इनकी वाइफ है मधु शर्मा। अगर बच्चों की बात करें तो कपिल और कार्तिकेय इनके दो पुत्र हैं और एक पुत्री है। एलमुनश, अर्थात ये कहाँ के एलमुनियाई रहे उसमें देखेंगे थर्टी फाइव नेशनल डिफेंस एकेडमी। और ऑक्यूपेशन इनका क्या है, इंडियन एयरफोर्स में फाइटर पायलट थे, research cosmonaut and ISRO HAL test pilot के रूप में। अब इसके बाद यहाँ पर देखेंगे एजुकेशन के संदर्भ में, तो इनकी जो एजुकेशन है यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार से सिकंदराबाद, हैदराबाद और इसी प्रकार से हैदराबाद से ग्रेजुएशन हुआ तथा एनडीए को उन्होंने खड़गवासला पुणे में ट्रेनिंग ली। ठीक है, आइए इसके बाद देखिए इनका कैरियर, कैरियर इनका स्टार्ट होता है इंडियन एयरफोर्स में। Rakesh Sharma entered the IAF in 1970 as a test pilot and by 1984 he become a squadron leader during the 1971 Bangladesh Liberalization War. He flew the MiG-29 to MiG 21 combat mission on 20th September 1982. He was chosen to be a cosmonaut in the Indian Air Force Joint Program and the Soviet Intercosmos Space Program. He trained rigorously at Moscow Yuri Gagarin Cosmonaut Training Center for 2 years. Also, he underwent a test for the claustrophobia in Bengaluru. IAF faculty with the wing locked in the room of 72 hour for the test. इसका मतलब ये है कि हमारे जो कैप्टन राकेश शर्मा हैं, इन्होंने मिग 21 के अलावा आप देखेंगे रशिया से शानदार ट्रेनिंग लेने के पश्चात ये भारत में कहीं ना कहीं स्क्वाड्रन लीडर के पोस्ट पे पहुंचे। अब इसके बाद देखिए इनका जो कैरियर है एज ए एस्ट्रोनॉट के रूप में, Rakesh Sharma was the first Indian to go the space on 3 April 1984। He was on board Soyuz T-11 launched from the Kazakh Soviet Socialist Republic Baikonur Cosmodrome. The Soyuz T-11 spacecraft docked and transferred the three-member Soviet Indian international crew at a Salyut 7 orbital station. The three spent 7 days, 21 hour and 40 minutes aboard the Salyut 7. The team performed technical and scientific studies, part of which were 43 experimental session. Rakesh Sharma mostly work in the remote sensing and biomedicines. तो जब ये इनके जो कैरियर है एस्ट्रोनेट के रूप में रहे तो इसमें आप देखते हैं कि रशियन जो सोशलिस्ट है उसके कहीं ना कहीं एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत उनको वहाँ भेजा गया। और इसके बाद आप देखेंगे as astronaut he crew constructed a joint TV news conference with the Indian Prime Minister Indira Gandhi and officially in Moscow. Indira Gandhi asked Sharma how India looked from the outer space. He quoted equal saying सारे जहां से अच्छा। ये कहीं ना कहीं जो शब्द है ये हम सभी भारतीयों के रग रग में भरा हुआ है, जिनको जो कहीं ना कहीं हमारे देश के पहले एस्ट्रोनॉमर राकेश शर्मा के द्वारा कहा गया है। इसके बाद Rakesh Sharma venture into the space made India 14th national have to send human into space and the 128th man to go into space. इसके बाद यहां पर देखेंगे retirement and after. At the time of his retirement in 1987, Rakesh Sharma was a wing commander. In the same year, he joined HAL, Hindustan Aeronautics Limited, and was the chief test pilot in HAL Nashik division till 1992. During this time, he was near Ozar yani Nashik testing MiG-29 and the plane developed at a technical snag and lost control. His life was saved due to timely ejection from the plane. He retired from the flying in 2001 and settled in Coonoor, Tamil Nadu. इसका मतलब यह है कि इनका जो जन्म हुआ था वो पटियाला पंजाब में हुआ था, लेकिन इस समय ये कुन्नूर तमिलनाडु में रह रहे हैं। अगर हम इनके अवार्ड्स की बातचीत करें, इनके अचीवमेंट्स की बातचीत करेंगे तो आप देखेंगे twenty fifth anniversary of the independence medal, इसी प्रकार से 9 year long service medal, Ashoka Chakra है, hero of the Soviet Union है, इसी प्रकार पश्चिमी स्टार है, सैन्य सेवा मेडल है, इसी प्रकार संग्राम मेडल है और विदेश सेवा सर्विस मेडल के रूप में इनकी अचीवमेंट्स यहाँ पर सामान्य रूप से आपको दिख रही हैं। तो ये है हमारे पहले स्क्वाड्रन लीडर जो एस्ट्रोनॉमर के रूप में स्पेस पर गए। और ये जो सबसे बड़ी बात ये है कि इंदिरा गांधी जी ने पूछा कि कैसा, राकेश जी बताइए कि स्पेस से हमारा देश कैसा लगता है, तो इन्होंने कहा मिसेस प्राइम मिनिस्टर सारे जहां से अच्छा। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी रही। कैसी लगी आप सभी लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करें। जय हिंद।